शहद को जड़ी बुटी के रूप में भी प्रयोग किया जाता है और शहद मानो जीवन में सेहत के लिए बहुत लाबदायक होता है आज हम आपको शहद से जुड़ी कुछ ऐसी बाते बताने जा रहा है जो आपने कभी सुनी देखी नहीं होगी शहद मोसम के अनुसार अपना रंग बदलता है शहद एक्सवर्ट बताते है कि चार मोसम में चार बार शहद का रंग बदलता है जिसमें से दो मोसम का शहद जमता नहीं है दो मोसम का शाद जमने लगता है लोकल 18 की टीम को शाद एक्सपर्ट किसो और शाद वाला नहीं जानकरी देते हुए बता है कि चार मोसम का चार रंग में शाद होता है थंड गर्मी बारिस और धूप में अलग-अलग शाद निकलता है एशा इसलिए होता है कि जंगल में भी मोसम के अनुसार खेती होती है तो वही पेड़ पोदो भी मोसम के अनुसार फल पत्या देते है उसी के आदार पर शाद अलग-अलग रंग में बनता है मदुमक्या, खेतों, जंगलों से अलग-अलग फलफुल, पत्या, एकत्रित कर शयद बनाती है बारिश में शयद का रंग सपेद होता है, गर्मी में ओरेंज और थन में लाल और दिसम्बर से जनवरी का शयद पीला होता है इस तरह से चार बार शयद के रंग बदलते हैं, इसमें शबसे औरिजनल शयद नवरात्री के समय का होता है, जो शयद फिरिज में रखने पर भी जमता नहीं है फलफुल और पत्या बदलने पर शयद के रंग बदलते रहते हैं किसा शयद बनाती है मजोकि क्या, शर्सो का सहथ अलग भीला होता है कितने मोसं में कितने सबसे नोडा तरी का समय का सहथ वह नहीं जमता हैं घाल्छी ने जमने जाता कि लिए सब्सक्राइब जो जब आम पकते हैं, तब उस सहद नहीं जमते हैं. इसके बाद सिर्फ दो मैने का सहद जमते हैं. ठंड का जमता हैं? जी, माग औ हुली कसमे का सहद जमते हैं. क्या बाद बाद? किसोर सहद.